नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी बच्चों के MD Classes की यूट्यूब चैनल में। कैसे हैं आप सभी? साल 2022 खत्म हो चुका और 2023 की आप सभी को MD Classes के इस भरपूर प्यार की, भरपूर परिवार की तरफ से ढेरों शुभकामनाएं। आशा यही करते हैं कि आपने जितने भी सपने देख रखे हैं अपने लिए, अपने माँ-बाप के लिए, अपने परिवार के लिए, जो भी आपने सपने देख रखे हैं ना, उसकी एक शानदार शुरुआत हो, एक जबरदस्त शुरुआत आप 2023 में करें और अपने हर सपने पूरे करें। किसी भी परिवार की बस यही कामना होती है कि उसका हर एक सदस्य बढ़ता रहे, हर एक सदस्य बड़ी शानदार चीजें करता रहे। आज हम बहुत शानदार चीजें कर रहे हैं और एक नए साल पे एक पहली जनवरी को एक जबरदस्त वीडियो आपके सामने लेकर आ रहे हैं। सभी का सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है, सभी को गुड आफ्टरनून है। हम बात करेंगे इस वीडियो में सबसे बड़ी भर्तियाँ क्या-क्या हो सकती हैं 2023 के लिए, जिसकी ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है। और एज ए स्टूडेंट हमारे पास क्या-क्या रेवोल्यूशन होने चाहिए, जो मैंने खुद के रेवोल्यूशन ले रखे हैं। आपको पता है कि कभी फेंकने वाली कोई बात नहीं होती कि कह दिया ये हो गया वो हो गया। जो रेवोल्यूशन मैंने खुद ले रखे हैं ना इस 2023 में, वो सारे रेवोल्यूशन मैं आपको बताने वाला हूं। और 2023 में आपके क्या-क्या रेवोल्यूशन होना चाहिए एज ए स्टूडेंट भी और एज ए कंप्लीट पर्सनालिटी भी, आपके पास क्या-क्या रेवोल्यूशन होने चाहिए उस वीडियो में देख रहे होंगे। पूरे वीडियो को बहुत ही शानदार तरीके से शुरुआत करेंगे, हर बात समझेंगे कि क्या-क्या चीजें यहां पर हम समझने वाले हैं। सबसे पहले तो नया साल हमने जो भी सोच रखा है एक बड़े बदलाव की तरीके से देखे और जो भी हमने सोच रखा है उस नए साल में उसको जरूर से जरूर अचीव करें। जितने भी सपने हमने देख रखे हैं, जो भी हमने प्लानिंग कर रखी है, जो भी सोचा यार ये करना है वो करना, जितने भी चीजें सोच रखी सबको नई सालों में करके दिखाना है। बस यही हमें अंदर से मोटिवेशन लेके चलना है। कल पूरे ऑफिस में दो तीन चीजें चल रही हैं। हम लगभग तीन चार जो मेन मेन हम लोगों ने कोर टीम में एक प्लान बनाया, सोचा कि नए साल में ऐसा क्या रेवोल्यूशन लेकर आए कि MD Classes परिवार में एक जबरदस्त क्रांतिकारी चीजें देखने को मिले। तो कुछ पाँच चीजें हमने डिसाइड करी थी जो आपके साथ भी शेयर कर रहे हैं ताकि आप भी इन पाँच चीजों को कर पाइए। सबसे पहली चीज उसमें से आई थी कि हम नए साल में हम तभी कुछ अच्छा कर सकते हैं ना जब हम अपने पिछले सालों की कमियाँ को समझ पाए, और किसी भी के जीवन में यही होना चाहिए। वो अगर नए साल में जा रहा है तो हमेशा पहले पिछले साल में क्या कमी रहेगी। अगर हम जीवन बदलाव चाहते हैं, खुद से बड़ा कुछ करना चाहते हैं, तो हम पिछले वाले जिंदगी में, पिछले वाले साल में हमने क्या-क्या चीजें छोड़ी हैं, कहां फॉल्ट रहेगी, उसको जरूर पहचानना जरूरी है। हम, हमारी जॉब नहीं लगी गवर्नमेंट, क्यों नहीं लगी भाई, क्यों, क्या क्या चीजें हमारे पास कमी रह गई थी, या हो सकता है हम कुछ नई तैयारी कर रहे हैं, तो क्या तैयारी कर रहे हैं, वो सभी चीजें हमें पहले पहचाननी पड़ेंगी। तो सबसे पहला रिवोल्यूशन आज आपको यही करना है कि एनालिसिस your faults, आपके क्या कमियाँ हैं, आपने जो बेहतर करा है वहाँ पे कैसे बेहतर करा, उसकी क्या पीछे मेहनत रही थी, कहां कहां आपने खुद को पॉजिटिव रखा, और नए साल में एक जबरदस्त तरीके से कि आपने क्या-क्या कमियाँ उसको पूरा करिए, पूरा देखिए कि कहां फॉल्ट रहेगी, कंटेंट कैसा पढ़ा था, कहां मेहनत कर रहे थे, क्या सिर्फ शॉर्ट्स देखने में बिता दी थी, क्या सिर्फ वीडियोज बनाने में बिता दी क्या, वो हर एक चीज समझिए।
इसके बाद आता है कि चीजों को ना टाले। आप मुझे एक चीज जरूर बताइएगा, क्या ये हमेशा होता है क्या? क्या आप सोचते हो कि सर मैं नए साल मैं एक तारीख को कर लूंगा या मैं दो तारीख को कर लूंगा, या सर चलिए मंडे को देखते हैं, या चलो फिजिक्स पढ़ना आज नहीं तो कल से पढ़ लेते हैं, या सोचते हैं रात में ज्यादा समय हो गया हम सुबह पढ़ लेते हैं। सबके पास यस कमेंट्स आएंगे, क्योंकि सबके जीवन में ये चीजें आती हैं कि आज नहीं तो कल, नहीं तो परसों, कभी ना कभी चीजें हमें टालने की आदत पड़ गई है। हमने एक प्रण बनाया कि हम चीजों को कभी भी टालेंगे नहीं। इस साल बस एक साल ये करके देख लेते हैं कि कोई भी चीज हमें नहीं टालनी है। चाहे अगर हमने सोचा है कि भाई बाहर घूमने जाना, हमने कहा उसको नहीं, पहले हमारा जो काम है उसको करना, काम को नहीं टालना अपने, जिससे हमारे जीवन में बदलाव आना है। हम किसी भी चीज को नहीं टालेंगे। ये पांच रेवोल्यूशन अपने कॉपी में, अपने डायरी में नोट कर लीजिए। विश्वास मानिए 2023 अपने आप में आपके पास क्रांतिकारी होने वाला है। हम किसी भी चीज को टालेंगे नहीं, चाहे कुछ भी हो जाए। अगला रेवोल्यूशन हमारे पास आता है कि खुद की गलतियां मानना, और ये बिल्कुल सही है। अगर हम किसी परीक्षा को नहीं क्रैक कर पाते, ये भी बात आप बताइएगा कि कोई भी परीक्षा अगर हम नहीं क्रैक कर पाते तो हमें लगता है कि हम जनरल कैटेगरी से हैं तो हम क्रैक नहीं कर पाए। काश हम ईडब्ल्यूएस हो रहे होते, काश हम ओबीसी होते, एससी एसटी होते, उनकी कितनी कम कट ऑफ जाती है। काश कि हम उस वाले एप्लीकेशन में पढ़ रहे होते तो हम पास कर लिए जाते, काश हम उन वाले टीचर से पढ़ रहे होते तो हम पास हो गए होते, काश मेरे पास इतना पैसा होता कि हम चीजों को आराम से पढ़ पा रहे होते, हम उस शहर में जाके पढ़ते तो हम पास कर लेते। तो अपनी गलतियों को दूसरे पे नहीं डालना है। कहीं कमी रह गई आपकी वजह से रहेगी। अपने जीवन के आप खुद ही निर्माण करता है, आपको खुद ही सोचना कि आपके जीवन को सही दिशा कैसे मिलेगी। कुमार विश्वास जी ने एक बड़ी शानदार बात कही थी कि गरीब पैदा होना कोई गुनाह नहीं है, गुनाह और जिम्मेदारी है गरीब मरना। असला पाप, असली पाप उसी में है। भाई इसमें हमारी कोई कमी नहीं है कि हम गरीब पैदा हो गए, हम गरीब मरे, ये मेरा गुनाह है, यानी हमने मेहनत ही नहीं करी, जिसलिए हम आए थे एक्चुअली में वो हमने कभी करा ही नहीं, और यही सही बात है। आप अपने जीवन में बदलाव तभी ला सकते हैं जब खुद की गलतियां मानिए कि आप ही में कमी है, क्या कमी है, कैसी कमी है, वो सभी चीजें जब आप मानिए तभी जीवन में बदलाव आ सकती है। अगला है कि सोशल मीडिया। आप में से बहुत सारे बच्चों ने रील्स बनाए होंगे, वीडियोज बनाए होंगे, दिन भर रील्स देख रहे होंगे, नए साल के लगातार रील्स आप शेयर कर रहे होंगे, क्या उससे कोई बेनिफिट मिला क्या आपको? हम सोशल मीडिया ऐसा नहीं कह सकते कभी भी ये गलत है। हम सोशल मीडिया से अपने घर बैठे दिल्ली और कहीं सारे बड़े-बड़े शहरों जैसे टीचर से लोगों से हम पढ़ सकते हैं। हम सोशल मीडिया से घर बैठे खाना मंगा सकते हैं, हम सोशल मीडिया से सब काम कर सकते हैं, लेकिन अगर सही उपयोग करेंगे तब। और अगर हम गलत उपयोग करेंगे तो सोशल मीडिया इतनी खराब चीज है कि पूरा जीवन बर्बाद कर देती है। हम एक एक दो दो तीन तीन घंटे सिर्फ शॉर्ट्स देखते रह जाते हैं, सिर्फ रील्स देखते रह जाते हैं। जो रील्स बना रहे हैं, जो शॉर्ट्स बना रहे हैं, उनको तो लाखों करोड़ों में फायदा हो रहा, हमें क्या फायदा हो रहा? हमारे लाखों करोड़ का जो जीवन है ना, ये वो बर्बाद हो रहा है। हम अपने उन माँ बाप के सपनों में, उनके माँ बाप की आंखों में हम धूल झोंक रहे हैं जिन्होंने ये सपना देखा था कि उनका बच्चा उनकी सारी दुख दर्द जो है वो झेलेगा, उनके सारे दुख दर्द को वो कम करेगा।
लेकिन हम हम अपने आप को खुद जो है बर्बाद करने में लगे हुए हैं। इसका सही सदुपयोग आपको अर्श से, कह सकते हैं कि फर्श से अर्श पहुंचा देगा, और इसका गलत सदुपयोग आपको अर्श से फर्श में पहुंचा देगा, यानी ऊपर से नीचे पहुंचा देगा। ऑफिस में भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो दिन भर इसी में लगे होते हैं और वो वाकई में दो महीने, चार महीने, पांच महीने तक किसी काम को करते हैं, फिर थक जाते हैं, फिर दूसरे जगह चले जाते हैं। वहीं दूसरी कैटेगरी एक आती है जो दिन भर मेहनत करते हैं ऑफिस में और आज कहां से वो कहां पहुंच गए, कहां उन्होंने एक छोटी सैलरी से शुरुआत करी थी, आज वो एक जबरदस्त सैलरी पे पा रहे होते हैं। तो इसका सही सदुपयोग बहुत आगे ले जाता है। हम सब कुछ जान सकते हैं, हमें एक चैप्टर नहीं आता, हमें कहीं और नहीं जाना, हमें सिर्फ यूट्यूब पर सर्च करना, हम पूरे चैप्टर को पढ़ सकते हैं। मतलब हमारे पास सब चीजें सोशल मीडिया पे, दुनिया की हर चीज कर सकते हैं, लेकिन एक गलत उपयोग पूरी लाइफ यहां बर्बाद कर देता है। और आखिरी चीज है कि हर सप्ताह खुद की जांच करना। हमने भी पढ़ लिया, हम वैसे ही करते भी थे, लेकिन हमने भी पढ़ लिया कि हम हर सप्ताह हम, हर टीम जो भी हमारे पास दस ग्यारह टीमें हैं, सबके एडमिन्स तो है, लेकिन सबके एक ऑब्जर्वेशन भी बनाएंगे कि भाई उस पूरे पैनल में कहां कमी रह जा रही है। हर सप्ताह देखिए, और ये बच्चों के लिए सबसे बेनिफिट हो सकता है जब वो खुद मॉक टेस्ट लगा रहे होंगे। हर सप्ताह मॉक टेस्ट लगाइए, खुद के ऑब्जर्वेशन करिए कि पिछली बार मैथ में अगर आपने ये टॉपिक के प्रश्न करे थे तो अब ये टॉपिक क्यों नहीं हो पा रहा, पिछली बार अगर आपने ये करे थे तो अब ये क्यों नहीं हो पा रहा, वो क्यों नहीं हो पा रहा। हर सप्ताह खुद को एनालाइज करिए। मैं चाहता हूं कि हर बच्चा इस पांच चीजों का स्क्रीनशॉट जरूर लीजिए, और साथ ही साथ ये किसी विद्यार्थी की एक पर्टिकुलर बात नहीं है, ये हर कोई कर सकता है कि भाई अपने एनालाइज, अपने फॉल्स को सोचिए कि आपने कहां कमियां रखी हैं। चीजों को ना टालिए, दूसरे के ऊपर गलतियां ना थोपिए, खुद की गलती को मानिए, सोशल मीडिया का कम उपयोग करिए और हर सप्ताह खुद की जांच करिए। और ये चीजें कैसे हो सकती हैं, ये वीडियो बनाना कोई आम बात नहीं थी कि किसी के जीवन में चले जाओ और कह दो कि भाई ये बदलाव ले आओ। यह हो भी नहीं सकता कि मैं आपके जीवन में जाऊं, मैं आपके जीवन में क्या करूंगा भाई आके, मैं क्यों आपके जीवन में आऊंगा। मैं इसलिए आना चाहता हूं कि आपके जीवन में बदलाव आई चाहिए। आपको खुद से पता है कि सर मुझे बदलाव लाना, आप उस तरीके के है ही नहीं, आपको बदलाव पसंद है लेकिन फिर भी वो चीजें नहीं हो पा रही हैं, तो कहीं ना कहीं कुछ तो कमी रह जा रही है ना। हम ये चीजें कैसे कर सकते हैं? हम कर सकते हैं इन चीजों को इन स्टेप्स के थ्रू। हम खुद ही आज एक डायरी लेकर आएंगे। मार्केट में इतनी डायरियां बिकती है नए साल पे, क्या सब पागल हैं क्या कि जो डायरी खरीदते चले जा रहे हैं? क्या इतने सारे मार्केट में लोग पागल हैं? नहीं, डायरियां जिंदगी लिखी जाती हैं डायरियों पे, शायद आपको पता होगा। हम अपने गम, चाहे दुनिया में जितने भी गम मेरे पास हो ना, अगर हम उसे डायरी पे लिख देते ना, वो गम कम हो जाते हैं। यानी डायरी आपकी साथी है, आपके सुख में भी आपके दुख में भी वो डायरियां आपके साथ होती हैं, वो लिखे कॉपी पे पन्ने आपके साथ होते हैं। इसीलिए कहते हैं ना कि कभी भी बहुत सुख हो रहा हो तो डायरी पे जरूर लिख दिया करो, वो सुख बटेगा लोगों के साथ।
उन कभी बहुत दुख है ना तो डायरी पे लिख दिया करो, वो दुख बटेगा लोगों के साथ। तो आप डायरी पे आपकी जिंदगी लिखी जाती है, तो आप डायरी खरीदिए, उस पर लिखिए कि पांच क्या रेवोल्यूशंस हैं और उस डायरी को लगातार मेंटेन करिए। एक तारीख को लिखिए कि मैं ये ये टॉपिक्स पढ़ूंगा, कभी टाइम टेबल मत बनाओ घंटे के हिसाब से, हमेशा टॉपिक्स के हिसाब से टाइम टेबल बनाओ कि ये टॉपिक, ये टॉपिक, ये टॉपिक कवर करूंगा, मैथ में ये करूंगा, हिस्ट्री में ये करूंगा, रीजनिंग में ये करूंगा, जीके जीएस में ये करूंगा, तभी आगे बढ़ोगे। उस जो जो कर लिया उसको काटते जाओ, फिर अगले टॉपिक पर फोकस करना है। इस तरीके से हम कर सकते हैं चीजों को। इसके बाद हर रोज कुछ नया सीखो, समय का सही सही सदुपयोग, सोशल मीडिया वाली बात आपको बताई ही थी। 2023-24 में एक नया रिवोल्यूशन लीजिए और जो सोचा है ना वो करके दिखाना है 2023-24 में। अब बात करते हैं ऐसी 10 सबसे महत्वपूर्ण वैकेंसी जो 2023 में आ रही हैं और आपके लिए बहुत शानदार होंगी। ये, ये 10 बहुत शानदार भर्तियां क्या-क्या हो सकती हैं। बहुत बढ़िया भी समय है क्योंकि 24 में इलेक्शन है और आपके लिए शानदार मौका है। सबसे बड़ी भर्ती है जो आप अभी फॉर्म भर सकते हो और अभी से रिवोल्यूशन ले सकते हैं, और ये बड़ी भर्ती है सीएचएसएल 2022 की। 4 जनवरी तक आप इसके फॉर्म भर सकते हैं, 4500 से ज्यादा पद इसमें, और अगर आपने ट्वेल्थ पास किया तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। और इसके लिए जो आपकी एज होनी चाहिए वो 18 से 27 साल होनी चाहिए, और एसएससी के ऑफिशियल कैलेंडर के हिसाब से मार्च में इसकी परीक्षाएं हो जाएंगी। तो सबसे पहली और सबसे बड़ी भर्ती सीएचएसएल की आपके पास हो रही है, जो अभी से आप सोच सकते हो और अभी से पढ़ ले सकते हैं। मान लीजिए आपने इसमें बढ़िया नहीं कर पाया, आपने पूरी जान लगा दी थी, लेकिन फिर भी कुछ कमी रह गई, क्योंकि किसी भी परीक्षा को पार करने के लिए मिनिमम 4 से 5 महीने तो जान लगानी ही पड़ती है, क्योंकि दूसरे ने करा है भाई, तो उसको कैसे कोई पीछे कर सकता अगर वो लगातार अपनी चीजों पर कायम है तो। तो अगर 2023 का प्रोडक्ट लेके चल रहे हैं सीएचएसएल का, तो एसएससी ने यह भी कैलेंडर जारी कर दिया है कि वो 9 मई को 2023 की नोटिफिकेशंस जारी कर देंगे सीएचएसएल की। सेम 4000 के आसपास पद देखने को मिलेंगे। 18-27 जनरल कैटेगरी की एज होगी, बाकी ओबीसी जो होगी वो आपको पता है कि 3 साल का रिलैक्सेशन, एससी एसटी 5 साल का रिलैक्सेशन ले सकते हैं। जो आपको एलिजिबिलिटी चाहिए वो ट्वेल्थ पास चाहिए, और जुलाई और अगस्त में आपके पास यहां पर परीक्षाएं होंगी। ये एसएससी का ऑफिशियल कैलेंडर है। पहला आपके पास ट्वेल्थ पास किया तो एक भर्ती आ गई, अपने आप आप पूरी जान लगा सकते हैं, अभी से तैयारी कर सकते हैं, एक नया रिवोल्यूशन, एक नई शुरुआत कर सकते हैं। कोई जरूरत नहीं है कि ट्वेल्थ में सिर्फ इतने परसेंटेज है, सिर्फ पास चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। सीजीएल किया जाते हैं अगली भर्ती अगर आपने ग्रेजुएशन कर लिया है तो एक बड़ी भर्ती होती है इनकम टैक्स इंस्पेक्टर बनने की, एक्साइज इंस्पेक्टर बनने की, पूरे जीवन को बदलने की। इसकी भी एसएससी लगातार मुहिम चला रहा है। 2022 आपने फॉर्म भरा था, नहीं हो पाया किसी वजह से, कोई दिक्कत नहीं मेरे भाई। एसएससी ने ऑफिशियल कैलेंडर जारी कर दिया, कहा कि अब जान लगा लो, एक और मौका दे देते हैं आपकी जिंदगी में।
यह है एक अप्रैल 2023 में नई नोटिफिकेशन एसएससी जारी कर देगा, लेकिन सिर्फ दो महीने आपको परीक्षा की तैयारी को देगा और जून जुलाई में उन्होंने कहा कि परीक्षा करा लेंगे। क्या अभी से तैयारी नहीं करोगे तो निकल पाएगा क्या? छह महीने बचे रह गए जून में, पूरी जान आपको लगानी पड़ेगी। इसके लिए आपके पास जो एज चाहिए थी वो अलग-अलग पोस्ट की अलग-अलग एज होती है। 18 से 27 जनरल कैटेगरी, 18 से 30 भी किसी में मांगी जाती है और 20 से 30 में भी कहीं-कहीं आपके पास एज यहां पे मांगी जाती है। इसके अलावा जून और जुलाई में आपके पास परीक्षा होगी। ग्रेजुएशन चाहिए, पद 8000 से थोड़े ज्यादा आपके पास हो सकते हैं। अब आपने कहा कि सर मैं सिर्फ टेंथ करा हूं, मेरे पास क्या भर्ती हो सकती है? मैंने कहा टेंथ किए हो ना तो एसएससी आपको दो अपॉर्चुनिटी इस साल देने वाली है, यानी 2023 में दो अपॉर्चुनिटी आपको पास मिलेगी। अब दो अपॉर्चुनिटी आपके साथ क्या मिल रही होगी जरा समझिएगा। दो अपॉर्चुनिटी में सबसे पहले एमटीएस 2022 की नोटिफिकेशन 2022 में नहीं आई थी, तो भाई नोटिफिकेशन जब नहीं आई थी एसएससी ने कहा कि 2023 में 22 की भी नोटिफिकेशन और 23 की भी नोटिफिकेशन दे देते हैं। कैसे जरा समझिएगा कि एमटीएस 2022 की नोटिफिकेशन 17 जनवरी को आएगी और अप्रैल में परीक्षा हो जाएगी। और टेंथ पास तो है 18 से 25 एज होती है जनरल कैटेगरी के लिए, बाकी ओबीएसटी अपने ओबीसी एससी एसटी अपने हिसाब से तीन और पांच साल का रिलैक्सेशन लेके चलिएगा। ये 14 जनवरी को आएगा, इसी जनवरी में। लेकिन अगर एमटीएस 2023 की बात करेंगे तो ये 14 जून को एसएससी जारी करेगा, यानी छठे महीने पे। इसकी भी पेपर आपके पास अगस्त सितंबर में होगी। सारी चीजें आपको समझ में आई, मतलब टेंथ पास में दो मौके आपको इस बार दे रही है एसएससी। कितना शानदार लग रहा है। इसके अलावा अगली भर्ती क्या, ये सब ऑफिशियल मैं आपको बता रहा हूं ताकि आपको पूरी तरीके से तैयारी में आप लग पाइए। अगला भर्ती एसएससी में आता है सीपीओएसआई का। अगर आपको एक डिफेंस में जाना है, पुलिस फोर्स में जाना है, सेवा करना है देश की, तो सीपीओएसआई एक बड़ी भर्ती होती है। 20 से 25 साल एज चाहिए होती है। 20 जुलाई को एसएससी इसकी फॉर्म जारी कर देगा, ऑफिशियल ये है, और अक्टूबर में परीक्षा होगी। ट्वेल्थ पास कोई भी बच्चा इसको अप्लाई कर सकता है। बस यहां एक चीज आपके पास चाहिए होती है, आपकी हाइट चाहिए होती है और आपकी एज सिर्फ 25 साल होती है। 20 से 25 साल आप सीपीओएसआई बन जाते हैं। इसके अलावा अगली जो भर्ती आपको देखने को मिलेगी वो दिल्ली पुलिस कांस्टेबल 2023 की मिलेगी। एसएससी ने जो कैलेंडर जारी किया उसमें दिल्ली पुलिस को बाहर रखा है, एसएससी जीडी 2023 को भी बाहर रखा है और बहुत चांसेस है कि दिल्ली पुलिस इस बार एसएससी सीजीएल सॉरी एसएससी आयोग नहीं करा रहा होगा। एसएससी नहीं कराएगा तो दिल्ली पुलिस की भर्ती दिल्ली पुलिस ही कराएगी और फॉर्म जो होगा वो 2023 मार्च में आने के चांसेस है। एज 18 से 25 आपका जनरल कैटेगरी के लिए है, पद 4000 और ट्वेल्थ पास वाला हर बच्चा अप्लाई कर सकता है। इसके बाद जो अगली भर्ती आपको दिख सकती है वो दिखेगी उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल, जो पिछले दो सालों से अटकी हुई है, लेकिन 24 में इलेक्शन है तो ये बड़ी भर्ती आपको देखने को मिलेगी। और ये बड़ी भर्ती आपके पास हो रही होगी फरवरी मार्च में आने के चांसेस है। 18 से 22 इसकी एज होती है, लेकिन रिलैक्सेशन के बाद ये 25 हो सकती है, क्योंकि डाटा बहुत सारे बच्चों का है जिन्होंने पिछले दो सालों से तीन सालों से इंतजार करा, ओवर एज हो चुके हैं, तो ये फॉर्म में रिलैक्सेशन बहुत जरूरी है और इसके लिए कैंपेन भी बच्चे करेंगे लगातार।
इसमें आपके पास चौंतीस हजार से ज्यादा जो है वो पोस्ट देखने को मिलेगी उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल। अच्छी बात यह है कि यहाँ पे यूपी के बच्चे के अलावा भी बाहर का बहुत बच्चा अप्लाई करता है, तो एक ये बेनिफिट आपके पास निकल आता है। और यहाँ पे एलिजिबिलिटी होगी ट्वेल्थ पास वाला हर बच्चा अप्लाई कर सकता है। इसके बाद अगली बड़ी भर्ती आपको देखने को मिल सकती है, वो है एलपी और टेक्नीशियन 2023 की भर्ती, जहां पर तीस हजार से ज्यादा पद आपको देखने को मिलेंगे। 18 से 28 या फिर 30 साल आपको एज देखने को मिलेगा। और कौन सा बच्चा अप्लाई कर सकता है, तो पीसीएम वाला बच्चा कर सकता है। जिन बच्चों ने डिप्लोमा करा है, जिन बच्चों ने आईटीआई करा है या जिन बच्चों ने बीटेक करा है, वो सब बच्चा यहां पर अप्लाई कर सकता है। पहले ये फॉर्म फरवरी मार्च में एक्सपेक्टेड हो रहे थे, लेकिन जनवरी और फरवरी में ग्रुप डी के तो सिर्फ फिजिकल की परीक्षाएं हो रही हैं। Then उसके बाद एनटीपीसी की जो पुरानी वैकेंसी जो आपके लेवल टू लेवल थ्री वाली बची रह गई है, कहीं ना कहीं रेलवे उसको कराएगा और जून तक का आपके पास एलपी और टेक्नीशियन 2023 की बड़ी भर्तियां देखने को मिल सकती है। और ये बड़ी बात होगी अगर तीस हजार से ज्यादा भर्ती एलपी में देखने को मिलती है। इसके अलावा भी क्या-क्या बड़ी भर्तियां आपको देखने को मिलेंगी, तो आरपीएफ, एसआई और कांस्टेबल प्लस इसमें हम अगर टीटी जोड़ देंगे तो ये भी आपके पास बड़ी भर्ती है। डीआरडीओ ले लीजिए, एसबीआई क्लर्क ले लीजिए, एसएससी जीडी 2023 और यूपीएसआई या फिर एएसआई 2023 की ये भी कुछ भर्तियां आपको देखने को मिलेंगी। तो ओवरऑल आपके पास ये शानदार कुछ ऐसे पद थे जो कि आपके जीवन में बदलाव लेकर आ रहे थे और आपके शानदार तरीके से जबरदस्त कर रहे थे। आशा करते हैं कि नए 2023 आपके जिंदगी में बहुत शानदार होगा। बहुत मेहनत करोगे बच्चा, अपने माँ बाप के सपने को पूरा करो। उन्होंने जितने दुख देखे हैं ना, वाकई में आप उन सभी को कंप्लीट हटा दोगे। कंप्लीट तरीके से उनकी जिंदगी में सिर्फ खुशियां खुशियां होंगी। और ये खुशियां तब जती दिखती हैं उनको ना, जब उनका बच्चा सिलेक्शन ले लेता है, जब उनका बच्चा खुद उन पैरों पे खड़ा हो जाता है जिनको उन्होंने मजबूत बनाया है, जिनको उन्होंने कई बार तो कह सकते हैं कि कई बार गिरने से रोका है। उनके सपने को पूरा करना है, आज ही से प्रण आपको लेना पड़ेगा। ये पांच रिवोल्यूशन आपकी जिंदगी में बहुत बड़ा बदलाव लेकर आएंगे और आप सभी को MD Classes परिवार की तरफ से ढेरों शुभकामनाएं। आशा करते हैं कि इस परिवार पे आप सभी इसी तरीके से प्यार बनाए रखेंगे, जिंदगी में जो सोचा है वो करके दिखाएंगे और हम आपके सिलेक्शन में, आपकी सफलता में एक जबरदस्त रोल निभा रहे होंगे। और कोशिश करते हैं कि 2023 और 24 जितनी जान हो पाए हर टीचर और भी ज्यादा मेहनत से लगे, और भी ज्यादा जिम्मेदारी से लगे, और भी ज्यादा विश्वास से लगे, और भी ज्यादा ईमानदार से लगे और जबरदस्त आपको सफलता दिलाए। Love you to all of you, बहुत बहुत शुक्रिया। Bye bye, good night, take care. अभी आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और वीडियो के बाद MD Classes के लिए और दो शब्द में जरूर लिखिएगा कमेंट बॉक्स में, सभी के कमेंट देखूंगा। Thank you so much to all of you, बहुत बहुत शुक्रिया। Bye bye, good night, take care, thank you so much guys.